यह हम बत्थू का चोखा कैसे बनाया जाता है भरता हम जाने उसका रेशिपी यह हमारा बत्थू का साग है इसे हम पानी में डाल देते हैं डालने के बाद हम इसको उबाल लेते हैं जब यह पांच मिनुट तक उबल जाए उसके बाद हम इसका उबल के पूरा पानी सुख ज भड़ता नया रेशिपी है अध्थू का और हम इसको उबाल के पूरा मैस कर लेंगे मैस करने के बाद पूरा मैस उसके बाद हम इसको कड़ाई में लहसन हरी मीट सर्सो तेल डाल के हम को छोंक लगें तेल खड़ाई में हमने लहसन डाल दिया है हरी मीट डाल दिया है सर्सो तेल भी डाल दिया है पहले सर्सो तेल इसके बाद लहसन इसके बाद हरी मीट डाल के हमने थोड़ा उन्हें भून लिया है भूनने के बाद हमने सर्सो साप को इसमें इसमें डाल दिया है डाल के डाल के जब हमारा ये चोका मैस हो गया ठीके दोस्तों हमने पहले सी इस रेशिपी को बना के रखे हैं देखिए हमारा बत्थू साग का भरता मेरा वीडियो पसंद आए और हमें लाइक करें और वेल बटम को दबाएं और सब्सक्राइब करें